अस्सलाम वालेकुम स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल के नोटिफिकेशन को प्रेस कर लें ताकि जो मेरे लेटेस्ट वीडियोस हैं वो आप तक पहुंच जाएं। तो जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है जी factorization of the expression of the type, जिसमें a square minus b square वाली क्वेश्चंस होंगे और हम लोगों ने इनको सॉल्व करना है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल इसकी एग्जांपल को देख लेते हैं। उसमें वो कह रहा है Factorise करो इस क्वेश्चन को, four x square minus two y minus z square, ठीक है। अब ये वाली टर्म तो हमें जैसे क्वेश्चन में देखो कि ये बी स्क्वायर है, टू वाई माइनस जेड जो है ये बी है, ये समझ लिया। ए हमारे पास क्या है, फोर एक्स स्क्वायर है। अब हम लोगों ने इसको अगर इसको स्क्वायर में बंद करना हो, ये तो ऑलरेडी स्क्वायर में है, इसको तो चेंज ही नहीं करना। ये हम लोगों के पास क्या है, स्क्वायर में अगर इसको बंद करना हो तो किस फोर किसका स्क्वायर है, टू का, और एक्स किसका स्क्वायर है, एक्स को, एक्स स्क्वायर किसका है, एक्स का स्क्वायर है, ठीक है जी। अब इसको हम लोगों ने इस फॉर्मूले में बंद कर दिया। अब इसका फॉर्मूला हमें पता है कि, अच्छा मैंने इसको आगे नहीं लिखा, a square minus b square किसके इक्वल होता है, ए प्लस बी और ए माइनस बी के। तो हम क्या करेंगे, इसको एक दफ़ा माइनस में लिख देंगे और एक दफ़ा इसको प्लस में लिख देंगे। मतलब क्या कि टू एक्स माइनस ये वाली term two y minus z और प्लस, और दूसरी तरफ लिखेंगे टू एक्स प्लस ये वाली टर्म लिख देंगे टू वाई माइनस जेड। अब हम क्या करेंगे, अब ये माइनस है और ये अंदर ब्रैकेट है तो इस माइनस को अंदर मल्टीप्लाई कर देंगे और माइनस से चीज़ें नेक्स्ट आगे चेंज हो जाती हैं, minus plus minus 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 plus. और यहाँ पे क्या करेंगे, प्लस कोई भी चीज़ को चेंज अंदर नहीं करता तो ये एज it is लिख लिया जाएगा। ये हमारे पास दो इसके आंसर आ गए। ये थी जी अगर हमारे पास एक फॉर्मूला बनाओ और दूसरा ना बनाओ। नेक्स्ट में हम क्या करेंगे, हमें पता है भाई सिक्स, अब देखो सिक्स किसका स्क्वायर है, सिक्स किसी का स्क्वायर नहीं है, तो हम क्या करेंगे, हम कोशिश करेंगे इस सिक्स को ख़त्म करें। तो सबसे पहले करेंगे सिक्स को कॉमन लेंगे, देखेंगे कि नाइन्टी सिक्स को सिक्स पे प्रॉपरली डिवाइड कर रहा है, तो सिक्स इंटू सिक्सटीन क्या होता है, नाइन्टी सिक्स होता है, ठीक है जी। तो हम क्या करेंगे, सिक्स को कॉमन ले लिया, एक्स फोर माइनस सिक्सटीन लिख दिया गया। अब हमें पता है कि जब एक्स की पावर फोर का मतलब है कि एक्स के स्क्वायर का स्क्वायर, तो हम लोगों ने उसको उसी में कन्वर्ट कर दिया, एक्स, एक्स का स्क्वायर का स्क्वायर बना दिया। नेक्स्ट क्या करेंगे, माइनस फॉर्मूले का जो हमारे पास ये चलता आ रहा है, ठीक है जी। तो जो सिक्सटीन है ये किसका स्क्वायर होता है, फोर का, फोर का स्क्वायर है, तो ये हमारे पास सिक्सटीन आ गया। अब देखो सबसे पहले क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर माइनस फोर है एक दफ़ा लिख लिया, एक्स स्क्वायर प्लस फोर है एक दफ़ा लिख लिया। क्या ये इधर किया कि a square minus b square का जब फॉर्मूला खोलते हो तो क्या करते हो, a square minus b square किसके इक्वल होता है, a plus b a minus b, इसको सेम उसी पैटर्न पे सॉल्व कर दिया। अब देखो ये टर्म तो फर्दर सॉल्व नहीं हो सकती, ठीक है, लेकिन हम देख रहे हैं कि ये एक्स स्क्वायर किसका स्क्वायर है, एक्स का माइनस फॉर्मूले का, ये किसका स्क्वायर है, टू का, तो ये फिर a square minus b square में कन्वर्ट हो सकता है ना, तो फिर इसलिए हम लोगों ने इसको दोबारा से कन्वर्ट किया और जो आंसर हमारे पास आया वो six x plus two x minus two x square plus four इस चीज़ में कन्वर्ट हो जाएगा और यही हमारा क्या है, आंसर है।
नेक्स्ट है जी इसका जो हमारे पास लास्ट इसकी टाइप है वो है जी factorization of the expression of the type, जिसमें हम लोगों को A square plus minus two A B plus B square और माइनस सी स्क्वायर ऐसी वैल्यू होगी हमारे पास गिवन, तो इसको हम लोगों ने सॉल्व करना है, ठीक है जी। अब लास्ट पे हम लिख रहे हैं, फर्स्टली लिख रहे हैं कि वी नो that, हमें पता है कि अगर इसका फॉर्मूला बंद करना हो तो इसका मतलब यह है कि ए प्लस माइनस बी का स्क्वायर माइनस सी का स्क्वायर, तो एक दफ़ा इसको प्लस में लिखते हैं, एक दफ़ा इसको माइनस में लिखते हैं, ठीक है जी। ये तो वही कुछ चीज़ें आगे जो हम लोगों ने पहले लिखी थी। अब हम इसकी एग्जांपल को एक दफ़ा देख रहे हैं। एग्जांपल में वो सबसे पहले चीज़ क्या कह रहा है कि ये एक्स स्क्वायर है प्लस सिक्स एक्स है प्लस नाइन, और ये इसको हम सी स्क्वायर समझ रहे हैं, ये ए स्क्वायर है, ये plus two, two A B है और ये क्या है, बी है, बी का स्क्वायर, ठीक है जी। तो क्या करेंगे, इसको इस वाली टर्म को एक तरफ लिख लेंगे स्क्वायर ब्रैकेट लगा के माइनस फॉर्मूले का, और फोर वाई स्क्वायर को इस तरफ कर देंगे। नेक्स्ट क्या करेंगे, एक्स स्क्वायर है तो एक्स का स्क्वायर प्लस, अब पहले ये टर्म नहीं लिखनी, पहले हम लोगों ने प्लस ये थ्री का स्क्वायर है तो फर्स्ट टर्म प्लस फॉर्मूले का, अब यहाँ पे प्लस है तो इसलिए यहाँ पे भी प्लस ही आएगा, ठीक है जी। अगर यहाँ माइनस होता तो यहाँ पे माइनस ही लगाना था हमने। तो टू फॉर्मूले का एक्स के ब्रैकेट लगाई और थ्री जो है ये वाली टर्म है इसको हम लोगों ने लिख लिया, माइनस फोर वाई स्क्वायर किसका है, टू वाई का स्क्वायर है, तो इसको हम लोगों ने इस तरीके से लिख लिया। अब क्या करेंगे, एक्स प्लस थ्री का स्क्वायर माइनस टू वाई का स्क्वायर, तो एक दफ़ा इसको माइनस में लिख देंगे और एक दफ़ा इसको प्लस में कन्वर्ट कर देंगे, क्योंकि ये ए, ए हमारे पास क्या है, एक्स प्लस थ्री और बी क्या है, टू वाई, तो इसको हम लोगों ने A square minus B square को कन्वर्ट खोलेंगे जब, तो क्या करेंगे, ए माइनस बी और ये क्या है, ए प्लस बी में कन्वर्ट कर देंगे। इसकी जो लास्ट एग्जांपल है उसको भी एक दफ़ा देख लें, one plus two A B minus A square minus B square. तो सबसे पहले हम क्या करेंगे, वन एक साइड पे लिखेंगे, माइनस कॉमन लेंगे, क्योंकि ये फॉर्मूला नहीं बन रहा हमारा। अगर हम इसमें से माइनस को कॉमन ले लें तो ये प्लस ब्रैकेट के अंदर लगाएं तो यहाँ पे फिर प्लस आ जाएगा, फिर यहाँ माइनस, देखो माइनस कॉमन ले लिया, माइनस माइनस प्लस हो गया, माइनस प्लस माइनस हो गया, माइनस माइनस प्लस हो गया, ये कन्वर्ट हो गए सारे। अब ये किसी फॉर्मूले में बंद हो रहा है, ठीक है, पहले नहीं हो रहा था, बाद में हो रहा है, ठीक है जी। तो क्या करेंगे, ये ए माइनस बी के ए माइनस बी आएगा I guess, यहाँ पे ए माइनस बी आना है, ए माइनस बी में कन्वर्ट होगा, यहाँ पे एक दफ़ा माइनस आएगा, एक दफ़ा इधर प्लस आएगा, इधर भी माइनस आएगा, तो इस तरीके से इसको भी सॉल्व कर देंगे।
अच्छा वो जो एग्जांपल है उसको एक दफ़ा फिर से मैं देख लूँगी, हो सकता है मैं जो है मेरी मैं कोई मिस्टेक कर रही हूँ। तो जी अब हम मूव कर रहे हैं इसकी एक्सरसाइज पे। एक्सरसाइज का जो क्वेश्चन नंबर एक्सरसाइज है हमारे पास 5.1, इसका क्वेश्चन नंबर 1 को देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर 1 को जो फर्स्ट 4 पार्ट्स हैं उसको देख लेते हैं इस पेज पे। तो जो हमारे पास क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट 1 है उसमें वो कह रहा है कि two A B C minus four A B X plus two A B D. तो हम लोग देखेंगे कि इसमें से कॉमन क्या आएगा। अब फर्स्ट वाली टर्म में भी टू ए बी आ रहा है, सेकंड वाली टर्म में भी टू ए बी आ रहा है, थर्ड वाली टर्म में भी टू ए बी आ रहा है। सेकंड वाली में 4 है तो हम क्या करेंगे, टू इंटू टू फोर बन रहा है, तो क्या करेंगे, 2 कॉमन ले लेंगे। 2 भी कॉमन आ गया, ए बी भी कॉमन आ गया, और जब कॉमन लेंगे तो अंदर फर्स्ट वाली वैल्यू में जो वैल्यू में ब्रैकेट के अंदर जब लिखेंगे फर्स्ट वाली वैल्यू के जो पीछे रह जाएगा वो लिखेंगे सी माइनस टू बाहर चला गया, ठीक है, तो 2 अंदर जाएगा, ए बी भी बाहर चला गया तो एक्स लिखा जाएगा, प्लस जो हमारे पास टू ए बी है थर्ड टर्म में डी सिर्फ रह जाएगा और ब्रैकेट क्लोज हो जाएगी। ये था जी हमारे पास पार्ट 1। अब इसका पार्ट 2 देखो तो वो मैंने, अच्छा मैं ये इसका जो है एक ही क्वेश्चन एक ही उसमें सॉल्व हो जाता है, लेकिन मैंने क्या एक मैंने क्वेश्चन दोबारा लिखा है, ठीक है जी। आप इससे देखे परेशान नहीं हो जाइएगा क्योंकि कुछ क्वेश्चन ऐसे होते हैं जिसमें आपको रीअरेंज करना पड़ता है, इसलिए मैंने इसको दोबारा से एक दफ़ा लिख लिया, क्वेश्चन लिखा, ठीक है जी। अब इसको देखो ये 3 किसके डिवाइड हो रहा है, 3 पे, three, three into three nine, three into four twelve और थ्री इंटू सिक्स एटीन, तो 3 कॉमन ले लेंगे। इसमें एक्स वाई है, इसमें एक्स स्क्वायर वाई है, इसमें वाई है, इसमें एक्स नहीं आ रहा, तो इसका मतलब वाई सिर्फ कॉमन ले लेंगे। वाई कॉमन लिया तो पीछे क्या बच गया, three x minus four x square plus six Y, ये हमारे पास इसका आंसर आ गया, ठीक है जी। नेक्स्ट टर्म है हमारे पास जो क्वेश्चन नंबर 1 का पार्ट 3 है, उसमें वो क्या कह रहा है, three minus three x square y minus three x plus nine x y square. तो इसमें भी हम माइनस थ्री एक्स देखेंगे कि तीनों में आ रहा है, क्योंकि थ्री इंटू थ्री नाइन होता है, तो हम क्या करेंगे माइनस थ्री एक्स को कॉमन ले लेंगे। अब जब माइनस थ्री एक्स इसमें से कॉमन ले लिया, क्योंकि इसमें माइनस थ्री एक्स था, तो इसमें से जब माइनस थ्री एक्स कॉमन ले लोगे तो पीछे क्या बचा एक्स वाई, माइनस बाहर है, माइनस माइनस प्लस, तो माइनस थ्री एक्स बाहर चला गया, पीछे 1 बचा, और माइनस माइनस, तो जब ये माइनस प्लस करेंगे तो माइनस बाहर चला जाएगा तो पीछे इधर माइनस ही रहेगा ना, तो यहाँ पे आ जाएगा minus three y square, minus plus minus, ये माइनस देखते हैं। अच्छा मैं एक दफ़ा दोबारा से बता रही हूँ, ये minus minus plus minus minus plus minus plus minus, ऐसे साइन चेंज होते हैं जब हम माइनस कॉमन ले लेते हैं।
तो जी अब हम इसका पार्ट फोर देख लेते हैं। हम पार्ट फोर में भी इसमें फाइव ए बी सी है, ये five two, five into two, five को मल्टीप्लाई करो टू पे तो टेन, फाइव को मल्टीप्लाई करो फोर पे तो ट्वेंटी आ जाता है। इसका मतलब हम फाइव कॉमन ले सकते हैं, ले लिया। ए बी सी इसमें आ रहा है, इसमें भी ए बी सी है। अब इसमें ए एक दफ़ा है, इसमें सी एक दफ़ा है, इसमें बी एक दफ़ा है, तो इसका मतलब क्या करेंगे कि हम ए बी सी कॉमन एक एक दफ़ा ले लेंगे। ले लिया, लेने के बाद इसमें क्या बचा, B C square minus two A B square minus four, क्योंकि फाइव इंटू फोर ट्वेंटी बनता है, तो फोर को अंदर रह गया, फाइव बाहर, फोर ए स्क्वायर सी। अच्छा, कुछ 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 स्टूडेंट्स को इस चीज़ में प्रॉब्लम होगी कि हमने कॉमन लिया। अच्छा, आपने अगर आपको गलती लग रही है या आपका आंसर ठीक नहीं आ रहा तो आप पता है क्या करो, जब आपने कॉमन ले लिया ना, लेने के बाद जब दोबारा इसको मल्टीप्लाई करो, अगर क्वेश्चन बन गया तो आप ठीक कर रहे हो। दोबारा इसको अंदर मल्टीप्लाई कर दो ना, फाइव ए बी सी को मल्टीप्लाई कर दो और क्वेश्चन बन जाए तो क्या है, ये आपका क्वेश्चन बिल्कुल ठीक है। और जो इसके हमारे पास जो नेक्स्ट पार्ट है वो है जी फाइव और सिक्स, ये सबसे आसान है, ठीक है जी। इसमें उसने देख लें कि ये फर्स्ट टू टर्म ये टाइप ओ वाली है, इसकी जो ये वाली ब्रैकेट है ना ये सेम है। जब इसकी ये दो ब्रैकेट्स बनी बनाई सेम है तो क्या करेंगे, इन दोनों को देखते हुए क्या करेंगे, ये वाली टर्म माइनस ये वाली टर्म उठा के एक ब्रैकेट बना देंगे, ये दो दफ़ा इसको एक दफ़ा लिख लेंगे। सिमिलरली फाइव भी ऐसा ही है, सिक्स भी ऐसा ही है। सिक्स में वो क्या कह रहा है कि जो हमारे पास टू एक्स वाई क्यूब है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस फाइव है, यहाँ पे एक्स स्क्वायर प्लस फाइव है, तो हम क्या करेंगे, ये दो दफ़ा लिखी गई है, इसको उठाएंगे फर्स्ट वाली टर्म को plus eight x y square आ जाएगा, इसको ब्रैकेट में लिख लेंगे और next x square plus y five आ जाएगा। इसको ये दो दफ़ा वैल्यू थी, इसको एक दफ़ा लिख लिया। तो ये हमारी था question number one exercise 5.1 का। होपफुली आपको मेरा ये जो क्वेश्चन था या मेरी वीडियो थी अच्छी लगी होगी। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो इसको लाइक कर दें और सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा। अनटिल द नेक्स्ट वीडियो, तो तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।